दोस्तों अगर आप पास IQZ9S Pro 5G Phone है तो आज के इस वीडियों को बताने वाले हैं कि इस फोन में आप स्क्रीन रिकार्डिंग कैसे कर सकते हैं और उसमें अगर voice नहीं आ रही है तो आप voice कैसे अपने voice के साथ जो है आवाज के साथ कैसे आप वीडियो रिकार्ड कर सकते हैं तो इसके लिए आपको करना क्या है यहाँ पर दिखे सेटिंग में जाने के जुरूत नहीं है आपको क्या करना है एक बार फोन को इस तरह के स्कूल करना है एक बार फिर से आपको स्वाइब करना है और यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर ही स्क्रीन रिकार्डिं जो है वो इनेबल हो चुकी है और यहां पर क्या आपसर मिल रहा है शिर्फ दो आपसर मिल रहा है एक तो पाउज करने का मिल रहा है यहां से आप इसको पाउज कर सकते हैं और अगर फिर से स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहां पर आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं तो देखे यहां पर आपको अपना फोन की सेटिंग को ओपन करना है और यहां पर सर्च करने का आपसन दिख रहा है यहां पर आपको सर्च करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं record sound लिखा हुआ है तो record sound वाले option पर क्लिक करना है यहाँ पर देखे system audio and microphone sound लिखा हुआ है तो यहाँ पर आप इसको बदलना होगा आपको अगर आप mic लगा के करना है तो microphone audio जो दिखा है इस पर आपको select कर लेना है और इसके अलावा अगर आप यहाँ पर system सिर्फ आपके पास phone से record करना चाहते हैं तो आप पहले वाले option पर system audio पर क्लिक करेंगे तो आपकी voice जो है वो अच्छे से आ जाएगी वीडियो में